Hello guys, this side Ankit and welcome in this video. आज के इस वीडियो में गाइज अपन बात करने वाले हैं कैट कोर्स के बारे में। हालांकि दोस्तों मैंने प्रीवियस में इसका एक वीडियो बनाया हुआ है, जैसे मैंने वो वीडियो बनाया उसके बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस मेरे को आने स्टार्ट हो जाते हैं, जिनमें उनकी मोस्टली क्वेरीज रहती हैं कौन कौन से लेवल्स अपन को पढ़ने पड़ते हैं, किस लेवल में अपन को क्या पढ़ना पड़ता है। तो मैंने वहाँ पर दोस्तों सोचा इसके लिए एक डिटेल्स में वीडियो मेरे को बनाना चाहिए, जो मैं अभी आपको एक से दो वीडियोज़ में सारा कुछ बता दूंगा, जो आपको पार्ट बाय पार्ट मिलते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। उसके साथ ही आपकी भी कोई क्वेरी रहती है तो आप भी हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप हमारे Instagram page जिसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ भी आपको मेंशन हो रहा होगा, उसको आप सर्च करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ भी आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। शॉर्ट टर्म का एक अकाउंटिंग कोर्स दोस्तों आपको बताया था मैंने, जिसकी लिंक यहाँ पर आपको आई बटन में मिल रही होगी, यहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक करके पहले उसको भी देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कैट कोर्स का जो फर्स्ट लेवल होता है उसके बारे में। उससे पहले मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा, जो पहले जो हमारा what is cat CMA है वो वीडियो जरूर देखें, उसके बाद आपको पता चलेगा क्या cat cma course होता है। ब्रीफ में अगर आपको बताना चाहूँ तो ये दोस्तों एक शॉर्ट ड्यूरेशन का यानी कि मिनिमम एक साल का कैट का कोर्स होता है, जिसमें फुल फॉर्म अगर आपको बताऊं तो वो होता है certificate in accounting technique. Accounting technique में आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जो कि cma के द्वारा दिया जाता है। तो काफ़ी वैल्यूएबल कोर्स है दोस्तों, आप इसको कर सकते हैं। यहाँ हम आपको बताएंगे cat cma का जो level 1st होता है, इसमें आपको बेसिकली नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। इसमें तीन लेवल होते हैं गाइज। जो फर्स्ट लेवल होता है उसके बारे में इस वीडियो में अपन बात करेंगे। नेक्स्ट जो दो लेवल होते हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर फिर भी वीडियो बड़ा होता है तो हम उनके दोनों के अलग-अलग वीडियो बना देंगे, लेकिन इस वीडियो में हम पार्ट फर्स्ट की बात करेंगे, जिसके बारे में मैं आपको कंप्लीट बताने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो पार्ट फर्स्ट होता है वो होता है ये कैट कोर्स पार्ट फर्स्ट। इसको आप लेवल फर्स्ट भी बोल सकते हैं, पार्ट फर्स्ट भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी चार बुक्स होती हैं। पहला जो आपका पेपर होता है वो होता है fundamentals of financial accounting. Second paper आपका होता है applied business and industrial law. Third paper आपका होता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग सेकंड, और फोर्थ पेपर आपका होता है स्टैट्यूटरी कॉम्प्लियंस। तो ये चार पेपर आपके होते हैं। बेसिकली अगर आप देखना चाहो तो इन चारों पेपर्स की आपको कोचिंग जो है वो इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करवाता है, ऑनलाइन आपको कोचिंग मिल जाती है। फिर भी किसी स्टूडेंट्स को ये डाउट रहता है कि हमें इसकी कोचिंग देखनी है, किस तरीके से हमको क्लासेज मिलेंगी, तो वो दोस्तों आप मेरे को DM कर सकते हैं Instagram page पर, वहाँ पर मैं आपको ज़रूर लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा जिस तरीके की आपको कोचिंग मिलती है। तो वो लिंक प्रोवाइड करवाने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। उसके साथ ही ये जो चार बुक्स होती हैं ये आपको हार्ड कॉपी में मिलेंगे। जो कब मिलेंगे वो मिलेंगे जब आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर देंगे उसके बाद हार्ड कॉपी में आपको वो बुक्स आपको मिल जाएंगी और उसके बाद उनको आप रीड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम इनकी सॉफ्ट कॉपी के रूप में इनको देख लें तो ऐसा दोस्तों बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। हाँ, इतना हो सकता है आप इनकी सॉफ्ट कॉपी के रूप में इनका सिलेबस चेक कर सकते हैं, क्या क्या सिलेबस होता है वो आप चेक कर सकते हैं, जो हम आपको बताने की कोशिश करेंगे किसी एक नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम सारा सिलेबस कवर करेंगे, कौन कौन सा सिलेबस होता है, इसमें क्या क्या अपन को पढ़ना पड़ता है, वो सारा अपन किसी एक नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तो यहाँ पर ये चार आपके पेपर्स होते हैं जिनका ऑनलाइन दोस्तों एग्जाम होता है। यहाँ से अपन देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला जो आपका जो चार पेपर दिए गए हैं इनका आपका एग्जाम होता है कैट कोर्स पार्ट फर्स्ट। इसको अगर आप इंस्टीट्यूट की साइड से मानते हैं तो ये 160 हॉर्स का आपको यहाँ से टाइम ड्यूरेशन दिया गया है। लेकिन जिस तरीके से आपने ये प्रोफेशनल एग्जाम होते हैं जैसे CMA, CA या फिर CS एक साल में दो बार, उसी तरीके से ये होते हैं। अभी थर्टी फर्स्ट जनवरी इसकी लास्ट डेट है जून टर्म के लिए, हालांकि इसको एक्सटेंड करके टेन फरवरी कर दिया गया है, लेकिन फिर भी इसकी थर्टी फर्स्ट जनवरी लास्ट डेट रहती है। उसके बाद अगर आप दिसंबर टर्म में देना चाहते हैं तो उसके आपकी थर्टी फर्स्ट जुलाई लास्ट डेट रहती है, तो आप दिसंबर टर्म में एग्जाम दे सकते हैं। उसके बाद आपको ओरल कोचिंग भी इसकी मिल जाती है चैप्टर वाइज, जो आपको साइट पर सारे के सारे देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों जो आपको ऑनलाइन है वो भी मिल जाती हैं, तो वो आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और अपनी डेट ऑफ बर्थ से लॉगिन कर सकते हैं। कि स्टडी मटेरियल आपको मिल जाता है। और उसी के साथ दोस्तों इसकी जो एग्ज़ाम होती है वो ऑनलाइन बेस आपकी एग्ज़ाम होती है, ऑनलाइन ही आपको एग्ज़ाम देना होता है। अभी लास्ट दो या फिर तीन अटैम्प्ट से होम बेस्ड एग्ज़ाम हो रहा है कोविड के चलते, तो अभी पूरी पूरी जो दोस्तों जो जून टर्म अपना 2022 में होने वाला है उसकी भी आशा अपनी ऑनलाइन होम बेस्ड एग्जाम की लगाई जा रही है। हाल ही में अगर आप इसका रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो टेन फरवरी इसकी लास्ट डेट है, उससे पहले पहले आप कर सकते हैं। उसके बाद आप जून के लिए एलिजिबल हैं। इसका दोस्तों मैंने कंप्लीट बताने की पूरी कोशिश की है। इसमें जो चार ही होते हैं पेपर, इन्हीं का आपका पेपर लगता है। 200 मार्क्स का इसका पेपर होता है। नेगेटिव मार्किंग किसी तरीके की इसमें होती नहीं, एमसीक्यू के सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये दोस्तों इसका सारा का सारा पैटर्न रहता है। इसके अलावा भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रह जाता है देन आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या आप हमें Instagram पर DM कर सकते हैं, जहां पर हमारी एक cma से रिलेटेड यूनिटी काफ़ी बड़ी जुड़ी हुई है, तो वहां पर हम आपको ज़रूर बताने की पूरी कोशिश करेंगे। cat cma के भी हमारे साथ स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, तो हम आपको उनसे भी रूबरू कराने की पूरी कोशिश करेंगे। यानी कि अगर आप cma से रिलेटेड कोई भी कोर्स करते हैं या cma कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी रहती है वो हम कम्प्लीटली वहाँ पर सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के हम बहुत ही जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। हो सकता है वो नेक्स्ट वीडियो ही हो, लेकिन उसके बाद भी हम जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों से जो कैट से रिलेटेड जिनकी क्वेरी रहती है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।